हमारे channel career world education hub online math support को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब का बटन दबाकर बेल आइकन दबा दें ताकि आपको हमारे वीडियोस जब डाले जाएं तो नोटिफिकेशन मिल जाए। बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के सारे सॉल्यूशंस के वीडियोस आपको यहाँ मिल जाएंगे। इसके अतिरिक्त मेरे बहुत सारे मोटिवेटिव और एजुकेशनल, फिर बहुत सारा आपको स्टडी का भी मटेरियल यहाँ मिल जाएगा। तो हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ बहुत सारे प्लेलिस्ट्स भी हैं, इसमें भी आप आके देख सकते हैं, हमारे वीडियोस वॉच कर सकते हैं। चलिए आइए तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। हेलो बच्चों, मैं राहुल कुमार जो कि आप लोग के लिए लाता हूँ best educational and technical tips. हमारे channel career world education of online support में आप सबों का स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप न्यू विजिटर हैं या फिर हमारे चैनल को रेगुलर विजिट करते हैं लेकिन अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं यहाँ लाता हूँ बेस्ट एजुकेशनल टिप्स और बहुत सारे ऐसे टेक्निक्स जो आपको बुक्स या और कहीं नेट वगैरह से नहीं प्राप्त हो सकेंगे, आपको सिर्फ इसी चैनल पे मिलेगा। क्योंकि मैं यहाँ बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करता हूँ, अपने आप को अपडेट करता हूँ आप लोग के लिए। तो हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे सारे वीडियोज़ को लास्ट तक देखें ताकि आपको बहुत सारी चीज़ें गेन हो सके। चलिए आइए तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो आज का ये जो हमारा वीडियो है वो बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के 10th examination में पूछे गए मैथमेटिक्स के ऑब्जेक्टिव पोर्शन का फुल एनालिटिक solution किया है मैंने और फुल एनालिटिक solution को दिया है both first and second sittings, so that आप देखिए वीडियोस को अंत तक देखिए और देखिए कि किसका आंसर किस हिसाब से किया गया है, ताकि मैं पूरे जिस ऑप्शन को मैं रंगूंगा उसका बिल्कुल बताऊंगा कि ये ऑप्शन मैंने क्यों मारा है, क्यों चुना है, और आप इसे देख के संतुष्टि प्राप्त कर सके कि मेरा चलो इसमें इतना मार्क्स आ रहा है। चलिए तो बिल्कुल एक चीज़ और, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक करें, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आता है तो बिल्कुल आप वीडियो को डिसलाइक करें। बिल्कुल एकदम ऑनेस्टली, कुछ नहीं कि ऐसा नहीं कि राहुल सर हैं हमेशा आते हैं, बिल्कुल नहीं। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आए तो आप वीडियो को डिसलाइक करें, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो बिल्कुल लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। चलिए आइए तो शुरू करते हैं आज का मैथमेटिक्स का solution. तो यहाँ पर हमारे पास बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड में पूछे गए first sitting का जो पूछा गया है आज सुबह, उसके first sitting के क्वेश्चन का solution है, बिल्कुल एनालिटिक रूप में मैं करने जा रहा हूँ। आइए देखते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये solution आप लोगों के लिए सार्थक हो, काफ़ी अच्छा प्रूफ हो। और अगर solution करने में एक आध क्वेश्चन इधर उधर हो जाती है, देखिए होता क्या है, बहुत दोनों सेटिंग का लोड करना रहता है, वीडियो करना रहता है, सबको सॉल्व करना रहता है, एडिटिंग, सॉर्टिंग, लोडिंग, इतने सारे प्रेशर्स के साथ अगर एक आध क्वेश्चन इधर उधर हो जाता है तो बिल्कुल आप क्षमा करेंगे। ओके, बट इसको मैंने अपने तरफ से 100% सही करने की कोशिश की है और सही है। चलिए आइए तो देखते हैं आज का ये solution. ये जो हमारा है 0.32, इसको मैं थोड़ा सा शॉर्ट कैसे बनाऊंगा, 0.32। अब इसका जब आप डेसिमल हटाओगे तो आप नीचे लिखोगे 100, because decimal के बाद यहाँ पे दो डिजिट है तो 100 नीचे लिखा है। अब एक चीज़ आप देखिए कि ये जो रेकरिंग चालू हुआ है वो रेकरिंग चालू हुआ है डेसिमल के एक अंक के बाद। तो जब तुरंत डेसिमल के बाद रेकरिंग चालू होता है तो 1 घटाते हैं, लेकिन जब डेसिमल के बाद चालू होता है एक अंक के बाद तो इसमें हम 10 घटाते हैं। तो 10 घटा दिए और फिर ऊपर में माइनस क्या करना होगा, तो रेकरिंग के पहले कौन सी संख्या है, तो रेकरिंग के पहले है 3, तो 32 में 3 गया तो 29 और 100 में से 10 गया तो 19। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2 तथा 2.5 के बीच की अपरिमेय संख्या कौन सी है। देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं, आप रूट फाइनल निकालिए ना। देखिए 9 का रूट 3 हो जाता है, ओके, तो 11 का रूट तो कंफर्म 3 से एक्स्ट्रा होगा, 22.5 का तो और भी ज़्यादा होगा और 12.5 का रूट और भी ज़्यादा होगा। पहले ऐसा दिमाग लगाएंगे कि 9 का रूट 3 मिल जाता है, ओके, हमको बोल रहा है 2 और 2.5 के बीच का, तो 9 का रूट 3 मिल जाता है। 3 संख्याएं ये 9 से बड़ी है तो इनका रूट कंफर्म है 3 से एक्स्ट्रा होगा, तो हमारा 5 राइट आंसर। 5 का रूट निकालेंगे तो 2 पॉइंट समथिंग 2.4 समथिंग के लगभग हमको मिलता है, ओके, 2.3 के लगभग। तो हमारा <clears throat> जो ऑप्शन है सुटेबल वो ऑप्शन नंबर बी है, तो 2 का बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा कथन सही है। बी को ही मैं पढ़ देता हूं क्योंकि बी सही है। एक परिमेय एवं एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल हमेशा अपरिमेय होता है, ये आप मान के चलिए, बाकी और भी कोई ऑप्शन सुटेबल नहीं है। सो that 3 का option number B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है एन एक प्राकृतिक संख्या है तो रूट एन क्या होगा। देखिए एन एक प्राकृतिक संख्या, अगर पूर्ण वर्ग है तो प्राकृतिक संख्या देगी, that means अगर एन को आप 4 मान ले तो 4 का रूट 2 यानी कि 2 एक प्राकृतिक संख्या है। बट अगर 5 माने तो 5, तो रूट 5 एक अपरिमेय संख्या है। तो जब भी आप किसी एन प्राकृतिक संख्या का वर्ग करते हैं तो आपको कभी प्राकृतिक संख्या प्राप्त होती है और कभी अपरिमेय संख्या। तो option number D is right answer. Next question, ओहो काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। देखिए माइंड पे निर्भर है। यहाँ कह रहा है कि 13,986 अभाज्य संख्याओं का योग n है तो n हमेशा किससे विभाज्य होगा। आइए मैं इसका एनालिटिक करके दिखाता हूं। देखिए दो ही केवल ऐसी एक संख्या है जो सम है और अभाज्य है, ओके। तो सबसे पहली संख्या 2 है जो सम है और अभाज्य है, बाकी जो 2 को अगर निकाल लेंगे तो मेरा बच्चा 13,985 संख्या, ये 13,985 संख्या जो है वो होगी विषम। और मैं एक बात बताना चाहता हूं कि अगर विषम संख्या को विषम बार जोड़ेंगे फिर से देखिए 13,985 संख्या 2 को छोड़ के, 13,986 में 2 भी सम्मिलित है, 2 को छोड़ के 13,985 संख्या विषम है। और जब विषम संख्या को विषम बार जोड़ा जाता है तो हमको मिलती है विषम संख्या। तो ये 13,985 विषम संख्याओं का योग हमें मिलेगी एक विषम संख्या। ओके, और जब विषम संख्या में 2 जोड़ेंगे तब भी हमें मिलेगी विषम संख्या, क्योंकि विषम जोड़ सम विषम होता है। ओके, तो कोई भी विषम संख्या को ना तो 6 ना 4 और ना ही 8 कोई भी कट नहीं कर पाएगी, एक विषम संख्या ही कट कर पाती, और विषम संख्या ऑप्शन में नहीं है। So that the suitable option will be option number D, none of these. Next question, देखिए ये एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है और क्यूबिक पॉलिनोमियल का जो डिग्री होता है, जो घात होता है, वो 3 होता है, तो 6 का option number 3 is right answer. Next question है, एक द्विघातीय बहुपद के शून्यकों का योग एवं गुणनफल 2 और -15 है तो बहुपद होगा। देखिए मैं आपको लिख के दिखा देता हूं, अगर द्विघातीय बहुपद है तो उसको कैसे बिल्ड करते हैं। X square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, ऐसे करके बिल्ड करते हैं। तो एक्स स्क्वायर का x square minus alpha plus beta, alpha plus beta यहाँ 2 दिया हुआ है तो -2x, और अल्फा इंटू बीटा -15 दिया हुआ है तो -15, सो that 7 का option number B is right answer. अगला क्वेश्चन है कि इसमें के का, देखिए ये तो आप ऑप्शन मतलब ऐसे ही बना सकते हैं। देखिए यहाँ एक्स का वैल्यू आप पुट कीजिए 1, तो यहाँ ये हो गया क्या 1 जब मैंने पुट किया सेकंड में जिसमें के पूछ रहा है, और आपको सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं है। एक्स का वैल्यू आप 1 पुट कीजिए तो 2k, फिर बाई का वैल्यू अगर आप -1 पुट करते हैं तो -7, फिर -5 is equal to 0, -7 -5 -12, उधर जाके +12 +12 बटा 2 6, यानी option number C. Next question, a x cube plus b x plus c x plus d जो त्रिघातीय बहुपद है और इसका एक शून्य, देखिए मैं आपको इसको ऐसे बता के चलता हूँ, अल्फा बीटा, बीटा गामा और गामा अल्फा, इसका वैल्यू होता है x का गुणांक, बटा एक्स क्यू का गुणांक। ओके, x का गुणांक बटा एक्स क्यू का गुणांक। मुझे ऐसा लगता है कि ऑप्शन में यहाँ पे एक्स स्क्वायर होना चाहिए था, थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक इसको बोला जा सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है कि यहाँ पे एक्स स्क्वायर होना चाहिए था। ओके, तो थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक मुझे लग रहा है दोनों हिंदी इंग्लिश में। चलिए आइए तो देखते हैं एक्स का गुणांक बटा, अब बोल रहा है कि 1 0 1 0 है, चलो आओ गामा को 0 मान लेते हैं, तो गामा को 0 मान लिया तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, क्यों? क्योंकि गामा जीरो था तो इस टर्म को जीरो कर दिया, इस टर्म को जीरो कर दिया। अब बोल रहा है इसके अन्य दो शून्यकों का गुणनफल कितना है, तो अन्य दो शून्यक अल्फा बीटा बच गया, तो इनका गुणनफल बिल्कुल इतना होगा, बाकी ये दोनों तो जीरो हो गया। तो अल्फा इंटू बीटा बराबर एक्स का गुणांक हमारा, मैंने अभी बोला कि यहाँ एक्स स्क्वायर होना चाहिए, एक्स का गुणांक सी, सी बट्टा एक्स क्यू का गुणांक ए, तो सी बट्टा ए यानी option number B is right answer. Next question की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये बहुपद अगर x minus 2 से विभाज्य, तो देखिए x minus 2 को जब हम जीरो मानेंगे तो x का वैल्यू 2 आएगा। अब आइए 2 पुट करते हैं, 2 का, हाँ तो जब इसमें 2 पुट करेंगे तो इसका वैल्यू 0 आएगा, क्योंकि पूर्णतः विभाज्य है यानी गुणनखंड का जब वैल्यू पुट किया जाता है इसमें x चर का, तो आपको 0 आना चाहिए। ये तो x cube का वैल्यू 8, 8 और 8 16, फिर एक्स स्क्वायर का वैल्यू भी 16, सॉरी एक्स स्क्वायर का वैल्यू फिर से 4, तो 4 4 16, 16 और 16 32। अब यहाँ भी आप जब वैल्यू पुट करेंगे तो हो जाएगा -2p plus 32 is equal to 0, तो 2p उधर जाके हो जाएगा प्लस 2p और बटा में आ जाएगा 2, तो हो जाएगा 16, 10 का option number D. Next question है किसका कौन सा हल है, देखिए मैं आपको ऑप्शन से ही बता देता हूँ। x का वैल्यू 2 रखिए और y का वैल्यू 1 रखिए, तो 2 माइनस 2 गुना 1 यानी 2 में से 2 गया 0, इसमें भी आप पुट कर लीजिए 3 दूनी 6 और 4 इकाई 4, 6 4 10, तो option number A is right answer. Next question है, मैं इसको आपको बना के दिखाता हूँ। 10 to the power 2 by का वैल्यू दिया हुआ है 25, तो एक काम कीजिए आप दोनों तरफ रूट कर लीजिए, तो जब आप रूट करेंगे तो 10 to the power y is equal to हो जाएगा 5। अब बोल रहा है 10 to the power minus y, that means इसको पलट देंगे तो 10 to the power minus y का वैल्यू हो जाएगा 1/5। सो that question number 12 का ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है 2k minus 1 के समीकरण इतना का हल है, तो एक काम करते हैं, हल है that means इसको संतुष्ट करेगा, तो आइए वैल्यू निकालते हैं 10 इंटू 2k minus 1 और फिर minus 9 into k is equal to हमको 12 लाना है, तो यहाँ हो गया 20k minus 10, 20k minus 10 minus 9k is equal to 12। तो आप क्या करेंगे, 10 को जब उधर भेजेंगे तो 22, 12 और 10 22, और 20 के में से 9 के गया तो 11 के, अब 11 के बराबर 22, तो के का value 2, option number B. Next question है x is equal to इतना, देखिए इसको मैं बनाऊंगा तो काफ़ी लॉन्ग चल जाएगा, मैं आपको बता देता हूँ पेयर बनाने के लिए। यहाँ से 2 आप निकाल लीजिए तो अंदर बच गया 2, है ना, 2 पूर्ण संख्या में उसका जरा स्क्वायर कर लेंगे, तो 2 का स्क्वायर 4, 2 का स्क्वायर 4 और √3 का स्क्वायर 3, तो 4 3 7, यानी कि यहाँ जो इसका जब हम रूट निकालेंगे तो हमको मिलेगा 2 प्लस √3, और जब इसको हम पलटेंगे 1 बाई एक्स को तो फिर हमको मिल जाएगा 2 माइनस √3। वो आप रेशनलाइजेशन करके देख लोगे, मुझे शॉर्ट आता है तो मैं शॉर्ट कर रहा हूँ, √3 √3 कैंसिल, 2 2 4, ऑप्शन नंबर A. Next question है, देखो मैं इसको कैसे, इसको मैंने मारा है, जैसे आप x cube plus 1 का वैल्यू अगर यहाँ पे आप क्यू रखते हो तो x cube plus 1 यानी x cube plus 1 यानी a cube plus b cube का कंडीशन x plus 1 से बिल्कुल डिविजिबल है, तो इसलिए मैंने इसमें विषम पूर्णांक मारा है और उम्मीद करता हूँ कि ये ऑप्शन बिल्कुल सूटेबल और सही है और इसमें विषम पूर्णांक ही होना चाहिए और होगा। तो 15 का ऑप्शन नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है tan theta is equal to इतना, तो इसका मान कितना होगा। देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसको tan को आप साइन में तोड़ देंगे, tan को तोड़ देंगे इस तरह से √3 साइन थीटा बटा cos theta minus sorry is equal to 3 sine theta. अब सबसे पहले आप इससे जिसका भी वैल्यू निकले निकाल लेंगे, sine theta sine theta cancel, √3 से 3 कट गया, √3 बार का। अब हमको कॉस थीटा निकालना है तो कॉस थीटा हो गया, पलट जाएगा ये, चूंकि कॉस अभी नीचे है तो कॉस जब ऊपर जाएगा तो ये पलट जाएगा, 1 बटा √3, तो 1 बटा √3 that means cos theta का वैल्यू निकल गया। अब sine square theta minus cos square theta को जब आप तोड़ेंगे तो आपको मिलेगा 1 माइनस 2 cos square theta. तो जब आप 1 माइनस 2 कॉस स्क्वायर थीटा का वैल्यू डालेंगे तो 1/3 यानी कि 1 माइनस 2/3, तो 1/3 इसका ऑप्शन होगा, 16 का ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है tan 30 और 1 प्लस tan square 30 का वैल्यू क्या होगा। जब इसको आप सॉल्व करोगे तो आपका आएगा √3/2, √3/2 वैल्यू देता है 60, so that 60 is right answer, sine 60 is right answer, 17 का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है sec A is equal to sec B. देखिए आप जानते होंगे sec A is equal to cosec B, आप जानते होंगे कॉसेक 90 माइनस थीटा बराबर सेक थीटा और सेक 90 माइनस थीटा बराबर कॉसेक थीटा। तो यहाँ बेस्ट पेयर 90 बनेगा, ए प्लस बी का वैल्यू 90 होगा, किसी को भी घटाएंगे तो कॉसेक से आप सेक और सेक से आप कॉसेक निकाल सकते हैं। 18 का ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि ए और बी पूरक है, ए और बी पूरक है, that means ए और बी का वैल्यू का जोड़ 90 डिग्री है, तो सी ऑटोमेटिक 90 डिग्री हो गया। अब कॉट 90 का वैल्यू यानी कि कॉट सी का वैल्यू कॉट 90 का वैल्यू हमारा 0, ऑप्शन नंबर बी। अगला question tan alpha plus beta बराबर √3 यानी अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू 60 डिग्री, कितना डिग्री 60, क्यों तो tan 60 में देता है √3, तो अल्फा प्लस बीटा का 60। अब tan alpha बराबर 1/√3 यानी कि अल्फा का वैल्यू 30, कैसे, तो अल्फा का वैल्यू 30 ऐसे क्योंकि tan 30 में देता है 1/√3, तो अल्फा प्लस बीटा 60 और अल्फा का वैल्यू 30, तो that means beta का वैल्यू भी 30, तो tan 30 का वैल्यू फिर से 1/√3, option number C. Next question, अगला जो हमारा क्वेश्चन है इसको मैंने देखिए सॉल्व किया है, ये कैसे सॉल्व होगा मैं थोड़ा सा आपको बता देना चाहता हूँ। इसको इस तरह से आप ड्रॉ करेंगे और उसके बाद एक और थोड़ा दूर लेंगे और इसको भी इस तरह से ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे आपका 45 डिग्री और यहाँ पे आपका 60 डिग्री और इसकी वैल्यू आपको h को पूछ रहा है। अब देखिए यहाँ से इसकी दूरी दिया हुआ है 50, क्या दिया हुआ है 50 दिया हुआ है, और यहाँ से इसकी दूरी देखिए 50 दिया हुआ है। तो क्या करेंगे, h हमको निकालना है, तो h निकालना है तो tan 60 लगा के h और इसका वैल्यू निकाल लेंगे, या फिर देखिए आप ऐसे भी कर सकते हैं 45 तो ये h, तो ये पूरा भी हो जाएगा हमारा h, पूरा हो जाएगा हमारा कितना h total, एकदम नीचे वाला जितना भी आप देख रहे हैं टोटल हो जाएगा h। तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा h माइनस 50। कैसे, तो टोटल h और ये वैल्यू h minus 50। अब आप क्या करेंगे, इस ट्रायंगल में आ जाएंगे, इस ट्रायंगल में tan 60 put करेंगे और फिर h और <clears throat> tan 60 is equal to h बट्टा h minus 50 put करेंगे तो आपका वैल्यू आ जाएगा 25 इंटू 3 प्लस √3, तो ऑप्शन नंबर डी इसका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य का उन्नयन कोण जब सीधे खड़े खंभों की छाया और उसकी ऊंचाई, खंभों की छाया और उसकी ऊंचाई क्या हो बराबर, तो छाया और ऊंचाई भैया 45 डिग्री में इक्वल होती है, अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में ही मैंने बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, H1 और H2 दो मीनार के पदों को जोड़ने वाली रेखा का मध्य बिंदु, इसको मैं सॉल्व करता हूँ। दो मीनार है, ओके, तो मध्य बिंदु यानी मिड पॉइंट का कंडीशन, यानी ये अगर x तो ये भी x। अब आइए एक का वैल्यू बोल रहा है 60, किधर वाले का, H1 वाले का 60 और H2 वाले का 30। तो हम करेंगे क्या, हम करेंगे <clears throat> tan 60 is equal to h बट्टा x, है ना। यहाँ पर देखिए मैं कर रहा हूँ tan 60 is equal to h1 बट्टा x, तो x का वैल्यू हो जाएगा h1 बट्टा tan 60 और उसी तरह से इधर के x का वैल्यू हो जाएगा h2 बट्टा tan 30, तो h1 बट्टा <clears throat> तो h1 बटा h2 जब हम निकालेंगे तो tan 60 ऊपर और tan 30 नीचे चला जाएगा, तो tan 60 ऊपर और tan 30 नीचे चला जाएगा। जब हम उसका रेशियो निकालेंगे तो tan 30 का 3/1 होगा, तो 3 और 1, तो ऑप्शन नंबर 23 का ऑप्शन नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए मैं एक थोड़ा सा चीज़ बताना चाहता हूँ, इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा कंफ्यूजन है, देखिए मैं शेयर करना चाहता हूँ आपसे। I think ऐसा मैं कह नहीं रहा हूँ, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि इस क्वेश्चन में मुझे कुछ प्रॉब्लम है <clears throat> मतलब इस क्वेश्चन में ही कुछ प्रॉब्लम है, ये क्वेश्चन मुझे थोड़ा गलत टाइप का फील हो रहा है। कैसे मैं बताता हूँ, देखिए मीनार ऊंचा है 6 मीटर तो छाया कम बनी, यानी छाया बोल रहा है 6 मीटर ऊंचे वृक्ष की छाया 4 मीटर लंबी है, that means छाया छोटी है। और उसी समय खंबे की छाया 50 मीटर, that means छाया यहाँ छोटी थी, ऊंचाई ज़्यादा थी। उसी समय खंबे की छाया, एक और खंबा है उसकी छाया है 50 मीटर, तो भैया 50 मीटर है, ऐसे तो आप इसको 40 इसका ऑप्शन मैं ले आता, बट इस क्वेश्चन में मुझे प्रॉब्लम है, ये क्वेश्चन I think कि गलत है, या फिर देखिए मैं बिल्कुल इसको फाइनल नहीं कर सकता हूँ, बट ये क्वेश्चन देखो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस क्वेश्चन में कुछ फॉल्ट है। छाया 50 है तो कन्फर्म है कि इसका जो मीनार होगा, इसका जो खंबा होगा वो 50 से ग्रेटर है। क्यों? क्योंकि इसी टाइम जब छाया 4 थी तो वृक्ष की ऊंचाई 6 थी, ओके, छाया से लंबी, छाया से बड़ी, तो इस टाइम 50 मीटर लंबी छाया है, तो भैया खंबे की ऊंचाई उससे बड़ा होगा ना उसी टाइम में। तो कोई भी ऑप्शन सुटेबल यहाँ नहीं दिख रहा है। मेरा ऑप्शन 75 आ रहा था, ओके 75 इसमें कोई नहीं है तो मैंने इसे नहीं लगाया है। और I think ये सेट नंबर 2 में भी है, सेट नंबर 2 का भी अभी मैं solution करके डालूंगा, तो सेट नंबर 2 में भी ये है, उसमें भी यही प्रॉब्लम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये है कि अब एक पृथ्वी 6 मीटर ये ऊंचा है और 6 मीटर ऊंचा है और पृथ्वी पर उसका 2√3 3, 2 √3 बन रहा है। तो देखिए कैसे यहाँ पे आपको थीटा निकालना है, तो tan theta बराबर 6/2 √3, ये कट जाएगा √3 बार का, that means कि हमारा आंसर 60 डिग्री। क्यों? क्योंकि 10th कितना में √3 देता है, 60 में। 25 का option number A. Next question, सरल रेखाएं x बराबर 2 और y बराबर, देखो मैं खींच देता हूँ, x बराबर 2 का मतलब इधर से ऐसे लंबा और y बराबर -2 का मतलब नीचे में -2 पे ऐसे लंबा, तो ये दोनों एक दूसरे पर परपेंडिकुलर है, option number A. Next question, A बराबर इतना तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, इसका होगा ऑप्शन नंबर सी। कैसे मैं बता देता हूँ। सबसे पहले <clears throat> देखिए x1 और x2 वाला कंडीशन तो 0 हो जाएगा क्योंकि x1 और x2 0 है और बाकी बच जाएगा x3, तो इसको मोड में लेंगे 3 गुना और उसके बाद फिर घट जाएगा 1 माइनस 5, तो 1 माइनस 5 यानी 4, 4 तिया 12 माइनस में, लेकिन मोड होने की वजह से प्लस 12, प्लस 12/2 यानी कि 6, option number C. Next question है <clears throat> त्रिभुज का क्षेत्रफल जिसके शीर्ष इतना है, इसमें भी कुछ नहीं कीजिए, दूरी सूत्र से आप निकालिए और दूरी सूत्र से निकालने के बाद आप सीधे क्या कीजिए तो क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगा दीजिए, या फिर आप डायरेक्ट भी फॉर्मूला लगा सकते हैं, वही जो मैंने अभी बताया। ये दोनों जीरो हो जाएगा, आप फर्स्ट वाला का सिर्फ कर सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी आएगा 6। अगला क्वेश्चन है, इसमें देखिए विभाजन सूत्र लगाइए, ऑप्शन नंबर ए आएगा, विभाजन सूत्र लगाइए 29 में, और ऐसे 29 का ऑप्शन नंबर ए है, आप विभाजन सूत्र लगा के चेक कर सकते हैं। मूल बिंदु से इसकी दूरी, दूरी सूत्र लगाइए, मूल बिंदु वाला 5 आएगा, option number D. <clears throat> Next question है कि इसमें देखिए क्या है, ये जब इसका रूट करेंगे तो ये हो जाएगा 1 और टोटल हो जाएगा √2। तो हमको पूछ रहा है PQ बटा AQ, तो एक मिनट इसमें थोड़ा प्रॉब्लम, मैं थोड़ा इसको करके दिखाता हूँ आपको। <clears throat> इसमें बोल रहा है PQ, तो PQ का वैल्यू √2, PQ का वैल्यू √2। अब ये हो गया हमारा √2 रेशियो, नीचे वाला हो जाएगा √2 माइनस 1, AQ का वैल्यू पूछ रहा है ना, तो √2 माइनस 1, चूंकि ऊपर वाला 1 बना रहा है, ओके, तो √2 माइनस 1, तो ये रेशियो मुझे कहीं मिल रहा है क्या, एक मिनट देखने दीजिए। और तो कहीं <clears throat> नीचे वाला PAB और PQR तो समांतर है, तो रूट करने पर 1 और √2 है ना, तो PQR का वैल्यू √2 जा रहा है, तो इसका √2 और इसका 1, तो जब घटाया जाएगा तो √2 PQ का √2 और इसका √2 - 1, अगर रैशनलाइजेशन भी किया जाएगा तो ये तो बड़ा होना चाहिए ना, इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। ओके, इसमें ऑप्शन नंबर डी मारा जाएगा और कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है, 2 रेशियो √2 - 1 का, और कोई ऑप्शन सुटेबल यहाँ दिख नहीं रहा है, so that option number D इसका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये तो बहुत हल्का क्वेश्चन है भैया, ये 60 BAC 60, तो ये सेंटर वाला 120, अब ये 120 और ये दोनों सेम होगा, क्यों? क्योंकि ये दोनों रेडियस है, तो 120 तो बाकी बच गया 60, 60 को दो भाग में बांट दीजिए 30, 32 का option number D. Next question है, इसमें ये भी हल्का है, TPS का वैल्यू जो है यानी ये वाला वैल्यू है 65, तो OTS का वैल्यू पूछ रहा है ये वाला, तो ये 65 तो सामने वाला ये 65 तो सामने वाला हो गया 115। अब 115, अब इसका इसका जोड़ सेम होगा, तो ये दोनों बच गया 65, ये दोनों 65 बच गया, तो 65 को दो भाग में बांट दीजिए तो 32.5, 33 का option number B. Next question है कि ये तो विभाजन सूत्र है, इसको अंतर विभाजन करने के लिए कितना, तो ये दोनों को जोड़ दीजिए, 2 जोड़ 3 यानी 5, option number B. Next question है, इसमें वैल्यू निकालना है तो कैसे होता है, AB बट्टा AC, AB बट्टा AC तो होता है BD बट्टा DC, तो 5 बटा 7.5 यानी कि 2.5 दूना 5 और 2.5 तिया 7.5, तो 3 भाग 2 जब हम करेंगे तो 0.6 के लगभग आएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि दो समद्विबाहु त्रिभुज के कोण बराबर हैं और क्षेत्रफलों का अनुपात 16:25 है, तो उनकी ऊंचाइयों का अनुपात क्या होगा, रूट कर दीजिए तो 4:5, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, किसी वृत्त के व्यास के दोनों को किनारे पर खींची गई, व्यास के किनारों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होगी। ओके, व्यास के किनारों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होगी, 37 का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PA और PB किसी बिंदु ओ, PA और PB किसी बिंदु P से O केंद्र वाले वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं उनके बीच का झुकाव 80 डिग्री है, तो POA का वैल्यू कितना होगा। देखिए मैं इसको बना के दिखाता हूँ, ये आपका है। अब पूछ रहा है कि <clears throat> PA और PB किसी बिंदु P से O केंद्र वाले बिंदु, PA और PB यानी कि P से खींचिए, O यहाँ है, PA और PB खींचा है, ऐसे करके PA और PB खींचा है। अब पूछ रहा है बीच का कोण का झुकाव जो है वो 80 डिग्री है, तो ये 80 डिग्री, तो हमारे सेंटर पर जो कोण होगा वो 100 डिग्री होगा। अब पूछ रहा है POA का वैल्यू कितना डिग्री, POA ये 80 डिग्री, तो यहाँ पर जो हमारा कोण है वो होगा ये 80, तो यहाँ पर जो हमारा कोण है वो होगा 100 डिग्री, 100 डिग्री। अब पूछ रहा है POA यानी POA 100 का आधा कर दो आप, तो ऑप्शन नंबर ए इसका होगा ऑप्शन नंबर ए 50 डिग्री। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
दिए गए चित्र में PA is equal to 8 centimetre, PD is equal to 4 centimetre, CD 3। देखिए इसमें होता क्या है, इसमें मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसमें होता है बाहर वाला और टोटल, है ना, बाहर वाला टोटल, बाहर वाला गुना टोटल, फिर बाहर वाला गुना टोटल इक्वल होता है। तो ऐसे कंडीशन में जब आप निकाल लेंगे तो ये बाहर वाला PB का वैल्यू x अगर इसको पुट करते हैं तो 3.5 आ रहा था, तो मैंने इसका d मारा 4.5, क्योंकि अंदर वाला पूछ रहा है ना, AB पूछ रहा है, AB का तो टोटल 8 है, 8 में 3.5 घटा दोगे तो अंदर वाला आपका आएगा 4.5, option number D. Next question है, दिए गए चित्र में ये जो है देखिए जो छोटा वाला रहता है वो बड़ा काटता है, जो बड़ा वाला रहता है वो छोटा काटता है, तो हमारा ये वाला हो जाएगा 4 और ये हो जाएगा 3, option number C. Next question है, एक 14 सेंटीमीटर के बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल इतना है तो इसका आयतन कितना होगा? इसका आयतन 396 होगा। वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल से आप रेडियस निकाल के और फिर पाई आर स्क्वायर एच का कंडीशन लगा दीजिए तो आपको 396 आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो गोलों के आयतन का अनुपात, ये यहाँ भी देखिए थोड़ा कंफ्यूजिंग है। दो गोलों के आयतन का अनुपात 8:7 है तो क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? भैया यहाँ भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, तो सतह के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? ओके, तो गोलों, ये मतलब क्वेश्चन में भी मुझे थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि ये क्वेश्चन रॉन्ग है, मैं रॉन्ग नहीं कर रहा हूँ, कह रहा हूँ, बट भैया कोई ऑप्शन सुटेबल ही नहीं इसमें है। 8 और 7, अगर 8 और 27 रहता तो कुछ हद तक सोच सकते थे हम, है ना, 4 9 सोच सकते थे, है ना। 8 और 27 रहता तो सतह के क्षेत्रफल का 8 का क्यूब रूट 2 और 27 का 3, तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी बन पाता, बट यहाँ 8 और 7 है, 7 का कैसे बनाओगे आप, 7 पॉसिबल नहीं है। वॉल्यूम्स दिया हुआ है, सरफेस एरिया पूछ रहा है, तो इसका क्यूब रूट निकालते 8 का 2 और 27 का 3, तब स्क्वायर करते तो 4 9, बट यहाँ तो 8 और 7 है, तो अगर ये 27 होता तो ऑप्शन नंबर डी होता, तो अभी मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहूँगा। अब देखिए बिहार बोर्ड क्या कहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 43, एच और आर त्रिज्या वाले एक ठोस बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल इसके कुल पृष्ठ के क्षेत्रफल का 1/3 है। ये देखिए कैसे बनेगा, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल 2 पाई आर एच और इसका होता है संपूर्ण पृष्ठ 2 पाई आर और फिर आर प्लस एच, ये बोल रहा है 1/3 है, 1/3, 2 पाई आर 2 पाई are cut गया, 3 इधर आ जाएगा, 3h बराबर आर प्लस एच, और जब एच एक और इधर आएगा तो 2h बराबर आर, इसलिए एच बराबर आर बटा 2, यानी कि option number B. Next question, 12 centimetre व्यास के गोले द्वारा विस्थापित, कुछ नहीं करना है इसको, बस आपको व्यास है इसको रेडियस में बदल के वॉल्यूम निकाल लीजिए, पाई को बदलना नहीं है, हो जाएगा option number D. Next question है, 5 सेंटीमीटर भुजा वाले बांटकर 1 सेंटीमीटर भुजा कितने घन बनाए जा सकते हैं? कुछ नहीं, 5 का क्यूब बटा 1 का क्यूब, 5 का क्यूब 125, 1 का क्यूब 1, यानी कि 125 बटा 1 यानी 125, option number C. Next question जो हमारा है वह है कि यदि 4 लगातार विषम संख्याओं का माध्य 6 है तो सबसे बड़ी संख्या। देखिए 6 है तो 6 के जस्ट बाद वाला 7 होगा, फिर 5 होगा, फिर 5 के पहले की विषम संख्या 3, 7 के बाद की विषम संख्या 9, सबसे बड़ी 9, ऑप्शन नंबर बी। आप इसको सॉल्यूशंस भी कर सकते हैं, मैंने ये ट्रिक दिया है। अगला क्वेश्चन है, इसमें देखिए 4 भी 3 बार आया है और 6 भी 3 बार आया है, तो बहुलक दोनों हो सकता है, 4 और 6 दोनों हो सकता है बहुलक। इसमें 3 सिक्के उछालेंगे तो कम से कम 2 हेड। देखिए 3 सिक्का उछालेंगे तो head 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 tail head tail head head tail tail, और फिर होगा tail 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 head tail head head और टेल हेड टेल। तो बोल रहा है कम से कम 2 हेड, तो कम से कम 2 हेड यहाँ मिल गया, कम से कम 2 हेड यहाँ मिल गया, 3 है, कम से कम 2 बोल रहा है, ज़्यादा ज़्यादा नहीं, ज़्यादा ज़्यादा 3 4 5 जो हो, तो कम से कम 2 हेड यहाँ, 1 2 3 4, तो 4 कम से कम 2 हेड 4 और टोटल ऑकरेंस 8 है, 3 3 6 2 8, तो 4/8 1/2, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, एक साथ 2 पासों को उछालने पर प्राप्त संख्याओं का जोड़ 7 होने की क्या प्रोबेबिलिटी है? एक साथ 2 पासों को उछालने पर प्राप्त संख्याओं का योग 7 होने की क्या प्रोबेबिलिटी है? देखिए एक साथ 2 पासों को उछालेंगे तो 36 ऑकरेंस, और 7 होने का 2 2, 1 का 6 के साथ, 6 का 1 के साथ, ऐसा करके 6 ऑकरेंस बनेगा। 6/36 काट देंगे, 1/6, option number B. Last question, निम्न में से कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? 1.1, देखिए प्रायिकता कभी भी निगेटिव 0 से कम और कभी भी 1 से ज़्यादा नहीं हो सकती, तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए होगा, 1 से ज़्यादा नहीं। second sitting का भी लोड किया जाएगा, आप लोग धैर्य बनाए रखें। चलिए आइए आज के लिए इतना ही, that's it, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।